पंचकुला के सेक्टर 20 के पॉश कलब में नाइट पार्टी के बाद सुबे चार बजे कलब के बाउंसरों और पार्टी करने वाले यूवकों में जमकर जगड़ा हो गया ऐसे में दोनों गुटों के बीच में लाद घूसे डंडे वर तलवारे भी चली आपको पता दे कि दो यूवक तीन यूवतियों के साथ पार्टी करने आई थे और उसी दुरान बिल को लेकर वहां कलब के संचालकों के साथ यूवकों की बहस हो गई इस बीच बचाव करने आई बांसरों के साथ भी हाथा पाई हो गई अरोपी यूवकों ने कुछ अन्य यूवकों को फोन करके मौके बर बुला लिया दो गाडियों में सवार करीब दरजन भर यूवकों ने डंडो और तलवारों से कलब के बांसरों पर हमला गर दिया जगडे के दोरान अरोपी यूवक बिल के पैसे लेने आई कलब के एक वेटरों को भी 100 मीटर तक गाड़ी के बॉनट के नीचे घसीरते हुए लेता गया जिससे वेटरों को काफी चोटे लगी है उसके दोनों हाथ तूड गए और पैर में भी फ्रेक्शर हुआ है जिसका इलाज पंचकुला के सेक्टर छे में नागरिक हस्पताल में चल रहा है ताजा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूले